आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, let's solve this question. Question says here, in each of these question, two equation 1 and 2 are given. You have to solve both the equation and give your answer. देखो क्वेश्चन में आपके पास यहाँ पे दो लीनियर इक्वेशन दी हुई है। फर्स्ट इक्वेशन है आपके पास, सेकेंड इक्वेशन है आपके पास, ठीक है। दो लीनियर इक्वेशन दी हुई है। फर्स्ट इक्वेशन क्या है, x seven x minus three y equals to thirteen दे रहा है। ऑल राइट, सेकेंड इक्वेशन आपकी दे रही है five x plus four y equals to forty दे रहा है। ओके ना सी क्वेश्चन में कह रहा है कि इन दोनों को यूज करके, इन दोनों को सॉल्व करके आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना है एक्स और वाई की value, and after finding the value आपको क्या करना होगा, आपको दोनों को कंपेयर करना है, एक्स एंड वाई का रिलेशन बताना है। ओके सो लेट्स सी, यहाँ पे सॉल्व करते हैं इसको। तो सॉल्व करने के लिए हमारे पास या तो एक्स का जो वैल्यू है, एक्स के साथ जो वैल्यू है वो बराबर हो, या तो वाई के साथ वैल्यू को बराबर करना है, राइट। तो what you need to do, आपको दोनों ही इक्वेशन में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो फोर से और यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो थ्री से। जब आपने मल्टीप्लाई किया इक्वेशन वन को थ्री से, वन को जब आपने मल्टीप्लाई किया, सॉरी वन को मल्टीप्लाई किया फोर से, तो आपके पास इक्वेशन क्या आएगी, लेट्स सी, ये हो जाएगा ट्वेंटी एट एक्स, ओके, और ये हो जाएगा चार तिहाई बारह, तो बारह वाई, और तेरह चौके बावन, है ना, तेरह चौके बावन, थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू होता है। इन अ सेम वे हम यहाँ पे क्या करेंगे, इक्वेशन टू में, इक्वेशन टू में थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ओके, इक्वेशन टू में हमने थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, तो जब थ्री से मल्टीप्लाई किया, just a second, let me write it here, just a second, या इक्वेशन टू में हमने मल्टीप्लाई कर दिया किससे, थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमें क्या इक्वेशन मिल गई यहाँ पे, लेट्स सी, आपको इक्वेशन मिल जाएगी यहाँ पे थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ओके, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एक्स, थ्री फोर ज़ा twelve y, all right, and equals to three four ज़ा ट्वेल्व, तो वन ट्वेंटी। ना सी, यहाँ पे आपको जो इक्वेशन दी हुई है, यहाँ पे जो इक्वेशन दी हुई है उसमें आपको प्लस माइनस चेंज करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपका एक प्लस में है एक माइनस में है, है ना, एक प्लस में है एक माइनस में है, तो ये डायरेक्टली आपका यहाँ पे कट जाएगा। ये दोनों क्या हुए, डायरेक्टली कट गए। यहाँ पे दोनों को ऐड कर दो तो आपको मिल जाएगा आठ पांच तेरह, सब प्लस में है तो आठ पांच तेरह और दो एक तीन एक चार, फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री एक्स मिल जाएगा, है ना, फोर्टी थ्री एक्स मिल जाएगा। ऑल राइट ना see, which will, which will be equals to two, पांच दो हो गया सात तुम्हारा, एक सौ बहत्तर हो गया, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से आपको निकल आएगी one seventy two by forty three. Let's see कि ये पूरा कट जाएगा या नहीं कट जाएगा। ओके, तो हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया फोर से, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और सेवनटीन, ये फोर टाइम्स आपका चला जाएगा। Okay, so this will be x equals to आपका आ गया फोर। अब x की वैल्यू आ गई है तो किसी भी इक्वेशन में x की वैल्यू रख करके आप y की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो। ओके, सो, uh, यहाँ पे लिख लेते हैं बाय By equation one, by equation one, equation one का यूज कर लेंगे हम यहाँ पे। इक्वेशन वन मेरे पास क्या गिवन है, equation one here we have seven x minus three y equals to thirteen, है ना, और x की वैल्यू हमारे पास फोर है, फोर है तो सेवन के x के प्लेस पे क्या कर दो, फोर रख दो, minus three y equals to thirteen, और फिर आपका ये हो जाएगा ट्वेंटी एट, तो twenty eight minus three y equals to thirteen. इसको क्या करो, थर्टीन को, थर्टीन को लेफ्ट साइड में ले आ लेते हैं और थ्री वाई को राइट साइड में कर देते हैं। ओके, तो twenty eight minus thirteen equals to three y हो जाएगा। ऑलराइट, थ्री वाई हो जाएगा, यहाँ पे माइनस कर लेते हैं तो आपको मिल जाएगा आठ में से तीन गया बचा पांच, दो में से एक गया बचा एक, पंद्रह। तो y बराबर आपका यहाँ पे आ जाएगा क्या, फाइव। नाउ सी आपके पास दोनों ही चीजें मिल गई हैं, x की वैल्यू मिली आपको चार और y की वैल्यू मिली आपको पांच। And we can clearly say कि x is less than y, right? X is less than y जो कि आपको ऑप्शन बी में गिवन है, सो ऑप्शन बी को अपना आंसर आप मार्क करेंगे। I hope this is clear. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।